बाज पक्षी जिसे हम इगल या शाहीन भी कहते हैं, जिस उम्र में बाकी परिंदों के बच्चे चिच्याना सीखते हैं, उस उम्र में एक मादा बाज अपने चूजे को पंजे में दबोच कर सबसे उचा उड़ जाती हैं, पक्षियों की दुनिया में ऐसी कठीन और सक्त ट करने में मादा बाज साथ से नौ मिनिट का समय लेती हैं, यहां से शुरू होती है उस नन्ने चूजे की कठीन परिक्षा, उसे अब यहां बताए जाएगा कि तू किसलिए पैदा हुआ है, तेरी दुनिया क्या है, तेरी उंचाई क्या है, तेरा धर्म बहुत उंचा है, औ किलोमेटर के अंतराल के आने के बाद उस चूजे के पंक जो कंजाइन से जक्ड़े होते हैं, वह खुलने लगते हैं, लगभग नौ किलोमेटर आने के बाद उसके पंक पुरे खुल जाते हैं, यह जीवन का पहला दोर होता है, जब बाज का बच्चा अपने पंक पढ़ाता है अब धर्ती से वह लगभग 3000 मिटर दूर है लेकिन अभी वह उड़ना नहीं सिख पाया है अब धर्ती के बिलकुल करीब आजाता है जहां से वह देख सकता है अपने इलाके को अब उसकी दूरी धर्ती से महज 700-800 मिटर होती है लेकिन उसके पंख अभी अतने 500 मिटर दूरी पर उसे अब लगता है कि ये उसके जीवन की शायद अंतिम यात्रा है फिर अचानक से एक पंजा उसे आकर अपने गिरफ मिलेता है और अपने पंखों के दर्म्यान समा लेता है ये पंजा उसकी मा का होता है जो ठीक उसके ऊपर चिपक कर उड़ रही होती ह और उसकी ये ट्रेनिंग निरंतर चलती रहती है जब तक कि वह उड़ना नहीं सिख जाता ये ट्रेनिंग एक कमांडो की तरह होती है तब जाकर दुनिया को एक बाज मिलता है जो अपने से डस गुना अधिक वजनी प्राणी का भी शिकार करता है इंदी में एक कहवत है ब इना अवश्यक्ता के भी संघर्ष करना सिखाए वर्तमान समय की अनंत सुख सुविधाओ की आदत वपरिवार के बेहिसाब लाड़ प्यार ने मिलकर अपने बच्चों को ब्राइलर मूर्गे जैसा बना दिया है जिसके पास मजबूर टंगडी तो है पर चल नहीं सकता व और शास्त्र दोनों की विद्या अवश्य दे यही आपका प्रथम कर्तव्य है उन्हें एसी की हवा में तभी बैठने दे जब गर्मी में रहना सिख जाए दाड़े की चावी तभी दे जब कहीं किलोमेटर पैदल चलने से हिचके चाते नहों दोस्तों इस वीडियो को ले पेज को धान्यबाद